Hello friends, welcome to my channel. आज के वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ यह सुंदर सा प्लांट जो कि परमानेंट प्लांट है। तो इसी के बारे में मेरी आज वीडियो होने वाली है, तो वीडियो को फुल वॉच करिएगा और अगर पसंद आता है तो लाइक और कमेंट ज़रूर करिएगा। दोस्तों, जैसा कि सभी को पता है कि विंटर्स में जो है बहुत ही सुंदर सुंदर फ्लावरिंग प्लांट आते हैं, तो उन प्लांट्स को लेने के लिए हम नर्सरी के जो है चक्कर लगाते रहते हैं कि कौन-कौन से नए प्लांट जो हैं नर्सरी में आ गए हैं। तो मैं वही कुछ प्लांट जो है लेने गई थी विंटर्स के, तो मुझे वहाँ पर जो है यह एक परमानेंट प्लांट भी दिख गया, तो मैं इसको ले आई और काफ़ी हेल्दी प्लांट है, आप देख पा रहे हैं। तो यह प्लांट है डे जैस्मिन का, जिसे दिन का राजा के नाम से भी जाना जाता है। तो हिंदी में इसे दिन का राजा कहते हैं और इंग्लिश में जो है इस प्लांट को डे जैस्मिन के नाम से जाना जाता है। जिस तरह से आपने नाइट जैस्मिन के बारे में सुना होगा, रात की रानी का प्लांट होता है, उसी तरह से ये डे जैस्मिन का प्लांट होता है, दिन का राजा इस प्लांट को कहा जाता है। तो काफ़ी हेल्दी प्लांट मुझे लग रहा था, तो मैंने इस प्लांट को जो है परचेज़ कर लिया और काफ़ी अच्छी रिजनेबल रेट में मुझे यह पड़ गया, तो मैंने इसे परचेज़ कर लिया। तो आप देख पा रहे हैं कितना सुंदर फ्लावरिंग प्लांट है ये। इस प्लांट को दिन का राजा किस लिए कहते हैं? इसीलिए इस प्लांट को दिन का राजा कहते हैं क्योंकि इसके जो फ्लावर होते हैं वो दिन में ही खिलते हैं और जो नाइट जैस्मिन होती है, जो रात की रानी का प्लांट होता है, उसके जो फ्लावर्स होते हैं वो रात के समय खिलते हैं। लेकिन बहुत ही मिलता जुलता यह प्लांट होता है रात की रानी का और दिन के राजा का यह प्लांट काफ़ी सिमिलर होता है। दोनों की जो पत्तियां होती हैं कुछ कुछ मिलती हुई होती हैं और फ्लावर जो हैं कुछ अलग होते हैं उसके, लेकिन प्लांट की जो लीफ होती हैं वो कुछ कुछ सेम ही दिखती हैं। तो इन दोनों में ज़्यादा अंतर नहीं है इन प्लांट्स में और बहुत ही सुंदर दोनों ही प्लांट लगते हैं, चाहे वो रात की रानी हो या फिर दिन का राजा हो। तो मेरे पास रात की रानी का प्लांट तो नहीं है, लेकिन जो है या डे जैस्मिन का प्लांट मैं लेकर आई हूँ। काफ़ी हेल्दी प्लांट मुझे यह लग रहा था, तो मैंने इसको ले लिया और छोटे से आप देख पा रहे हैं पॉली बैग में लगा हुआ है। तो अभी मैं अभी मुझे जो है इसे रिपोर्ट भी करना है, तो इसी के बारे में आज मैं कुछ बातें शेयर करूंगी आपके साथ। डे जैस्मिन का जो प्लांट होता है यह एक परमानेंट प्लांट होता है और इसमें जो है फ्लावरिंग अप्रैल से स्टार्ट होती है तो नवंबर तक होती है। तो नवंबर एंड हो गया है, दिसंबर लग चुका है, तो अब धीरे धीरे जो है इसमें फ्लावरिंग भी कम होती जाएगी और इस प्लांट का डोरमेंसी पीरियड भी स्टार्ट हो जाएगा। तो यह समर में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करता है और ग्रोथ भी बहुत ही अच्छी करता है। तो अभी फ़िलहाल मुझे यह प्लांट अच्छा लगा तो मैं ले आई और काफ़ी अच्छी मतलब कंडीशन में था यह प्लांट, तो मैंने इसको अपने गार्डन में जो है ऐड कर लिया है और इसको जल्दी ही रिपोर्ट करूँगी। तो इसमें जो है अप्रैल से नवंबर तक काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग होती है और अभी भी आप देख पा रहे हैं कि कितनी अच्छी जो फ्लावरिंग है इसमें हो रही है, कितने सुंदर इसके फ्लावर लग रहे हैं वाइट रंग के।
तो अगर आपने अपने गार्डन में ऐड नहीं किया है इस प्लांट को तो अगर आपको मिल जाता है या डे जास्मिन का प्लांट ज़रूर ऐड करिए। काफ़ी हार्डी प्लांट होता है यह तो मैं तो इसे पॉट में ही लगाने वाली हूँ। ऐसे आप अगर इसको ग्राउंड में लगाते हैं तो ग्राउंड में यह प्लांट बहुत ही बड़ा हो जाता है और काफ़ी अच्छी मात्रा में जो है फ्लावरिंग भी करता है। तो आप इसे पॉट में भी लगा सकते हैं। मिट्टी जो आप बनाएँगे इसकी काफ़ी वेल डन बनाएँगे, इसे हर हर प्लांटर की बनाते हैं। और वाटरिंग इस प्लांट को बहुत ही ज़्यादा पसंद है, लेकिन जो नाइट जास्मिन का प्लांट होता है उसमें इतनी ज़्यादा वाटरिंग नहीं करनी पड़ती है, लेकिन जो इस प्लांट की जो मिट्टी है सूखने ना पाए, इसका आपको ध्यान रखना होगा। और ज़्यादा कुछ खास केयर इस प्लांट की नहीं है तो आप इस प्लांट को अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं अगर आपने अपने गार्डन में ऐड नहीं किया है तो। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, अगर फर्स्ट टाइम में विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में इसको रिपोर्ट करने के बाद। Thank you friends, take care, happy gardening.